12 साल तक की बच्ची से रेप पर फासी की सजा का प्रावधान लोग सभा में संशोधन बिल पेश होगा अकबर हत्याकान में अलवर पुलिस की लापरवाही गाय को गौशाला पहुचाया और घायल अकबर को अस्पताल की बजाय थाने में रखा राहुल गांधी की अगवाई में कॉंग्रेस वाकिंग कमिटी की पहली बैठक के बाद पार्टी का एलान 2019 के चुनाव में राहुल पीएम पत के उमीदवार होंगे केंदे सरकार की खिलाफ लाए गए अविश्वास प्रस्ताव के बाद शिफ सेना और बीजेबी में दूरी बढ़ी पार्टी अध्यक्ष अमिद्शा ने अकेले चुनाव लड़ने के संकेत दिये हिमाचल प्रदेश के मंडी में रिहायशी इमारत में आग लगी पांच की मौत कई फसे ग्रेटर नॉइडा के बाद अब गाजियबाद में निर्माणा धीन इमारत गिरी दो की मौत साथ जखमी कुलगाओं में पुलिस कॉंस्टेबल सलीम को अगवा करके हत्या करने वाले तीन आतंगी मारे गए जम्मु कश्मीर पुलिस का दावा काबुल एरपोर्ट के गेट पर धमाके में 16 लोगों की मौत उप्राष्टपती अब्दुल रशीद दोस्तम के लोटते ही हमला हुआ और एशियाई जूनियर चेंपियंशिप में पहलवान सचिनराथी ने 74 किलोमीटर फ्री स्टाइल भारवर्ग में मंगोलिया के बैट एंडरन को हरा कर सुवन पदक जीता